आगे दे, देखते हैं स्टैंडर्ड थर्ड का कंटिन्यू लेसन ठेस। सात मिठाई के पतीले न आए कोई बात नहीं, तीन जोड़ियाँ फैशनेबल चिक और पटेल पटेर की दो शीतल पाटिया के बिना आइए आएगी मानो तो। भाभी ने हंसकर कहा, बैरंग वापस, इसलिए एक सप्ताह पहले से ही सिरचन को बुलाकर काम पर तैनात करवा दिया था। माँ ने देखो सिरचन, इस बार नई धोती दूंगी, असली मोहन छाप वाली धोती। मन लगाकर ऐसा काम करो कि देखने वाले देखते रह जाएंगे। यानी सिरचन का क्या था, अगर सिरचन को अच्छा वस्तु अगर मिली तो सिरचन कैसे मन लगाकर काम, इस बार तुझे क्या देने वाली हूँ, अच्छी नई धोती। और जहाँ पे अगर काम की कदर ना हो तो सिरचन क्या करता था, सीधा मुंह पे बोल देता था। पान जैसे पतीली धुरी से बांस की तिलिया और कमानियों को चिकनाता हुआ सिरचन अपने काम में लग गया। क्या हो गया था, उसको नई धोती मिलने वाली थी, तो इसलिए अभी वो क्या थी, तैनात हो गया था, यानी नियुक्त हो गया था। तिली यानी मोटी सिक्की यानी सलाई, और कमानी कमानी यानी खुंटी, खुंटी से उसने वो सब अपना जो कपड़े जो थे वो सब लगा दिए थे और वो अपने काम पे लग गया था। रंगीन सुतलियों में झब्बे डालकर वह चिक बुनने बुनने बैठा। ढेग हाथ की बिनाई देखकर ही लोग समझ गए कि इस बार एकदम नए फैशन की चिक बन रही है। क्या हो गया था, नया कुछ तो बन रहा था। सिरचन के हाथ में कला थी, इसलिए वो कुछ अलग बना रहा था और लोग भी सोच रहे थे कि इस बार सिरचन कुछ अलग बना रहा है। मंजली भाभी से नहीं रहा गया, पर्दे की आड़ से बोली, पहले ऐसा जान ऐसा जानती कि मोहन छाप वाली धोती दे, देने से ही अच्छी चीज़ बनती है तो भैया भैया को खबर भेज देती। क्या है, यानी छाप वाली धोती मिल रही है इसलिए क्या है, सिरचन अच्छा काम कर रहा है। ये यहाँ पे स्पष्ट हो रहा था जो मंजली जो भाभी है उसने बोला था। और आगे फिर व्यस्त काम में जो व्यस्त था सिरचन, उसके वो काम कानों में यह आवाज़ गई तो उसने बोला, मोहर मोहर छाप वाली धोती के साथ रेशमी कुर्ता दे, देने पर भी ऐसी चीज़ नहीं बनती बहुरानी। यानी जो सिरचन जो काम करने वाला था वो उसमें बहुत ही सुंदर करने वाला था। तो सिरचन क्या बोलता है कि उसके साथ अगर कुर्ता भी देते तो इतना सुंदर काम नहीं बनता बहुरानी। मानू दीदी काकी की सबसे छोटी बेटी है, मानू दीदी का दूल्हा अफसर आदमी है। मंजली भाभी का मुंह लटक गया, यानी सिरचन ऐसे बोलने के बाद मंजली भाभी का जो मुंह था वो उतर गया था। मेरी चाची ने फुसफुसा कर कहा, किस किससे बात कर रही हो बहू, मोहन छाप वाली धोती नहीं मुंगिया लड्डू बेटी की विदाई के साथ रोज मिठाई जो खाने को मिलेगी, देखती है ना। यानी उसको क्या क्या मिलता था? मुंगिया लड्डू यानी मूंग के लड्डू जो थे वो भी उसे, उनकी बेटी की शादी हो गई थी, विदाई हो गई थी, उसमें जो मिठाई वगैरह थी वो भी उसको क्या खाने को मिलती थी। दूसरे दिन चीख की पहली पाती में सात तारे जगमगा उठे। पाती यानी पंक्ति। सात तारे जगमगा उठे। सात रंग के सत भैया तारा। अपने काम के काम में मग्न सिरचन को खाने पीने की सुध नहीं रही। वो क्या हो गया, अभी काम में बहुत मग्न हो गया था। चीख के सुतली के फंदे डालकर उसने पा, पास पड़े सूत पर निगाह डाली। चूड़ा और गुड़ गुड़ चूरा यानी चूड़ा और गुड़ का एक सूखा ढेल मैंने मैंने लक्ष्य किया। सिरचन की नाक के पास दो रेखाएं उभर आई। मैं दौड़कर माँ माँ के पास गया। माँ, आज सिरचन को कलेवा कलेवा किसने दिया है? सिर्फ चिवड़ा और गुड़। यानी सिरचन को आज सिर्फ चिवड़ा और गुड़ क्यों दिया है? सिरचन काम में व्यस्त था, इसलिए उसका ध्यान कहीं भी नहीं था। तो लेखक को लेखक ने माँ से पूछा कि सिरचन सिरचन को आज सिर्फ चिवड़ा और गुड़ क्यों दिया है? माँ रसोई घर घर के अंदर पकवान आदि बनाने में व्यस्त थी। बोली, अरे मंजली सिरचन मंजली सिरचन को बुंदिया क्यों नहीं दिया? बुंदिया यानी बुंदिया के लाडू जो होते। बुंदिया में नहीं खाता काकी। क्या है सिरचन क्या नहीं खाता? बुंदिया नहीं खाता, बूंदी नहीं खाता है। सिरचन ने मुंह में चूरा भरा हुआ था। सिरचन के मुंह में क्या है? चूड़ा भरा हुआ था। गुड़ का ढेला सूप में एक किनारे पर पड़ा रहा, अछूता <clears throat> यानी उसको छुआ नहीं था। माँ की बोली सुनते ही मंजली भाभी की भाभी की भय भय तर भय तर तन गई। मुट्ठी भर बुंदिया सूप में फेंक कर चली गई। यानी क्या हो गया, एकदम गुस्से से वो क्या हो गई, वो जो बूंदी थी वो मुट्ठी भर वहां पे फेंक कर वो चली गई। सिरचन ने पानी पीकर कहा, मंजली बहू रानी, अपने मैके से आई हुई मिठाई भी इसी तरह हाथ खोलकर बांटती है क्या? बस मंजली भाभी अपने कमरे में बैठकर रोने लगी। चाची ने माँ माँ के पास जाकर कहा जाकर कहा, मुंह लगाने से सिर पर चढ़ेगा ही। किसी ने नेहर ससुराल की बात क्यों करे, करेगा वह? यानी क्या हो जाता, अगर किसी को मुंह लगाया, यानी किसी का ज़्यादा, यानी उसके आगे पीछे किया तो वो क्या है, वो सिर पर चढ़ेगा ही। यह चाची बोली। मंझली भाभी माँ की दुलारी बहू है। माँ की दुलारी यानी प्यारी बहू थी। हम्म, मंझली भाभी यानी बीच की जो भाभी थी। माँ तक तम क, तमक कर बाहर आई। तमक कर यानी बहुत गुस्से से बाहर आई थी। और <clears throat> सिरचन तुम काम करने आए हो, अपना काम करो, बहुओं से बतकुट्टी करने की क्या ज़रूरत है, जिस चीज़ का जिस चीज़ की ज़रूरत हो मुझसे कहो। यानी अभी सिरचन की वो जो माँ थी, यानी वो बहुओं की जो सास थी, उन्होंने सिरचन को बोला कि तुम यहाँ पे काम करने आए हो तो चुपचाप करके अपना काम करो, बहुओं के मुँह लगने की ज़रूरत नहीं है। मानू पास सजाकर बाहर बैठ बैठ खाने में भेज भेज रही थी। चुपके से पान पान का एक बीड़ा सिरचन को देती हुई इधर उधर देखकर बोली, सिरचन दादा काम काज का घर, पांच तरह के लोग, पांच किस्से की पास किस की बातें करेंगे, तुम किसी की बात पर काम कान मत दो। यानी क्या है, मानू वहाँ पे आई, उसने सिरचन को भी पान का एक बीड़ा दिया, यानी हॉल में, हाँ। और वहाँ पे बोली कि घर में पांच तरह के पांच लोग रहते हैं, तो तुम इन पर ध्यान मत दो, तुम अपना अपना काम करो। सिरचन ने मुस्कुराकर पान का बीड़ा मुंह में ले लिया। चाची अपने कमरे से निकल रही थी। सिरचन को पान खाते देख अवाक हो गई, यानी बहुत गुस्सा हो गई। क्या हो गया, सिरचन ने पान खाया और तभी चाची बाहर आई और सिरचन को पान खाते हुए देखा तो वो अवाक हो गई, यानी बहुत गुस्सा आ गया। सिरचन ने चाची को अपने और अचरन अचरज से घूरते देख कहा, यानी बहुत गुस्से से देखकर कहा, छोटी चाची जरा अपनी डिबिया का गम कोवा दर्जा खिलाना बहुत दिन हुए। यानी क्या हो गया था अभी, छोटी चाची जरा अपने, सिरचन ने चाची से कहा था कि अपनी जो डिबिया का जो है गम कौवा मीन्स क्या है, सुगंधित, ओके, और दर्जा यानी तंबाकू, जल्दी भुनी रहना यानी नाराज रहना। क्या है, उसने क्या कहा था, डिबिया का गम कौवा, गम कौवा यानी सुगंधित, दर्जा यानी तंबाकू दीजिए ना। यानी सिरचन ने यहाँ पे क्या किया था, जानबूझकर ये काम किया था। चाची कई का कारणों से जली भुनी रहती थी। कई कारणों से जली भुनी यानी क्या है, नाराज रहना, यानी वो बहुत नाराज रहती थी। कौन, चाची। सिरचन सिरचन से गुस्सा उतारने का ऐसा मौका फिर नहीं मिल सकता। झनकती हुई झनकती हुई बोली, तुम्हारी <clears throat> तुम्हारी बड़ी हुई जीभ में आगे आग लगे। तुम्हारी बड़ी यानी वो ज़्यादा बड़बड़ करता था, ज़्यादा बात करता था, तो तुम्हारी जीभ में क्या है, आग लग जाए। ऐसे कौन बोली, चाची बोली। घर में भी पास पान और और गम कौवा खाते हो, यानी तुम्हारी जो जीभ में आग लगे, घर में भी पान और गम कौवा यानी क्या है, तंबाकू खाते हो खाते हो। चटोर कही के, चटोर कही के यानी बहुत चटोरी आप तुम्हारी जीभ है। मेरा अकेला धड़न धड़क उठा, हो गया सत्यानाश। क्या हो गया था उसका, यानी सिरचन का क्या हो जाए, सत्यानाश हो जाए। बस सिरचन की उंगलियों से सुतली के फंदे पड़ गए। मानो कुछ देर तक वह चुपचाप बैठा। कौन? सिरचन एकदम चुपचाप हो गया था। चाची जब क्या कर रही थी, बड़बड़ कर रही थी। पान को मुंह में घुलाता रहा, फिर अचानक उठकर पिछवा पिछवाड़े पिक थूक आया, यानी बैक में, यानी पिछवाड़े जो है घर के पीछे जाके थूक आया। अपनी धुरी हंसिया वैगरहट समेट संभाल कर झोले में रखा, यानी उसकी जो चीज़ें थी, हुँ? उसकी जो चीज़ें थी वो सब क्या किया उसने झोले में रख दी। टंगी हुई अधूरी चीख पर एक निगाह डाली और हनहनातर हुआ आंगन से बाहर निकल गया, यानी बड़बड़ाता हुआ, बड़बड़ करता हुआ बाहर निकल गया, यानी गुस्से से वो निकल गया। मानो कुछ नहीं बोला, चुपचाप अधूरी चीख को देखती देखती रही। सात सातों तारे मंद पड़ गए, यानी वो क्या हो गया, उसका जो काम था वो अब अधूरा रहकर वो चला गया। माँ बोली, जाने दो बेटा जी, छोटा मत कर कर मानू, मेले से खरीद लाएंगे। अभी सिरचन को जो काम दिया था उसने क्या किया था, अधूरा रख दिया था। तो माँ बोली कि ठीक है, वो चला गया है, हम बाजार से नया लेके आएंगे। मैं सिरचन को मनाने गया, देखा एक फटी हुई शीतल पाटी पर लेटकर वह कुछ सोच रहा था। क्या हो गया था, सिरचन को मनाने के लिए जब गए वो तो क्या है, एक शीतल शीतल पाटी पे यानी चटाई पे वो लेटा हुआ था और कुछ सोच रहा था। मुझे देखते ही बोला, बबुआ जी अब नहीं का, कान पकड़ता हूँ, अब नहीं, यानी अब नहीं आऊँगा। मोहन छाप वाली धोती लेकर क्या करूँगा, कौन पहनेगा, ससुरी खुद मरी, बेटे बेटे बेटियों को ले गई अपने साथ। बउआ जी मेरे घर घरवाली जिंदा रहती तो मैं ऐसा दुर्दशा भोगता। यह शीतल पाटी उसी की बुनी हुई है, इस शीतल पाटी को छू कर कहता हूँ, यानी क्या होगा कि अब मैं फिर से काम नहीं करूँगा। मेरी अगर घरवाली यानी उस सिरचन की जो बीवी थी वो अगर जिंदा होती तो मेरा ये हाल नहीं होता है। जिस शीतल पाटी पे मैं सोया हूँ वो उसी ने तैयार की थी।
सिरचन सोचने लगा था, अब ये काम मैं नहीं करूँगा। गांव भर में तुम्हारी हवेली में मेरी कदर होती थी, अब क्या मैं चुपचाप वापस लौट लौट आया? समझ गया कलाकार के दिल में ठेस लगी है, वह नहीं आ सकता। अभी सिरचन का इतना अपमान हो गया था तो लेखक बोला कि उसके मन में अभी क्या है, ठेस लग गई है। यानी सिरचन को हमेशा क्या होता था, धुतकार दिया जाता था। बड़ी भाभी अधूरी चीक में रंगीन छिट का झालर लगा लगाने लगी। यह भी बेजा नहीं दि, दिखलाई पड़ता क्यों मानो। बड़ी भाभी क्या कर रही थी, जो सिरचन ने अधूरा काम रखा था उसको झालर लगाने की कोशिश कर रही थी। मनु कुछ नहीं बोली बेचारी, किंतु मैं चुप चुप नहीं रहा सखा चुप नहीं रहा सका। चाची और मंझली भाभी की नज़र न लग जाए इसमें भी। मानू को ससुर ससुराल पहुंचाने में ही जा रहा हूँ। अभी जो मानू थी उसके लिए जो बनाई गई थी वो चटई, वो क्या है, वैसे ही अधूरी रह गई और मानू को ससुराल पहुंचाया गया। स्टेशन पर सामान मिलाते स्टेशन पे सामान मिलाते समय देखा मानू बड़े जतन से अधूरी चीक को मोड़कर लिए जा रही है अपने साथ। मन ही मन सिरचन पर गुस्सा हो हो आया। चाची के सुर चाची के सुर में सुर मिलाकर कोसने को जी हुआ। कामचोर चटोर, यानी क्या हो गया था, सिरचन ने जो काम अधूरा रखा था मानू ने वही जो सिरचन ने बनाई हुई चटई थी वो अधूरी चटई वो अपने ससुराल लेके जा रही थी और गुस्से में थी। सिरचन को गाली देने का मन उसका हो रहा था और उसको बोल रहा था कामचोर चटोरा, यानी चटोर यानी वो कामचोर भी है और खाने के लिए उसको अच्छे अच्छे चीज़ें भी लगती थी। गाड़ी आई, सामान चढ़ाकर मैं दरवाज़ा बंद कर रहा था कि प्लेटफॉर्म पर दौड़ते हुए सिरचन पर नज़र पड़ी। बबुआ जी उसमें दरवाजे के पास आकर पुकारा। गाड़ी निकल ही रहे थे, दरवाज़ा बंद ही हो रहा था, तब तक सिरचन आया और बबुआ जी चिल्लाने लगा, क्या है? मैंने खिड़की से गर्दन निकालकर झिड़क झिड़की के स्वर में कहा, यानी एकदम गुस्से से कहा। सिरचन ने पीठ पर लदे हुए बोझ को उतार कर मेरी ओर देखा। दौड़ता हुआ दौड़ता आया हूँ, दरवाज़ा खोलिए। मानू दीदी कहाँ है, एक बार देखूँ। क्या हो गया था, सिरचन फिर से क्या बोलने लगा, मानू दीदी कहाँ है, एक बार दिखाओ। और सिरचन ने कुछ तो लाया था, जो बोझा था, उसने बोला कि बोझा लाया हूँ, जल्दी से दरवाज़ा खोलिए। मैंने दरवाज़ा खोल दिया। सिरचन दादा, मानू इतना इतना ही बोल बोल सकी। खिड़की के पास खड़े होकर सिरचन ने हकलाते हुए कहा, यह मेरी ओर से है, सब चीज़ें है दीदी, शीतलपाटी, चीक और एक जोड़ी।
आसनी कुछ की गाड़ी चल पड़ी। क्या हो गया था? सिरचन ने जो चटाई का काम अधूरा छोड़ा था, लेकिन सिरचन ने घर पे क्या किया था? मानू दीदी के लिए उसकी जो ननन थी, वो जो गुस्सा थी, उसके लिए शीतल पाटी, चीक और एक जोड़ी आसनी यानी बैठने की जो चटाई रहती है, वो सब उसने बनाकर दी थी मानू के लिए। मानू मोहन छाप वाली धोती का दाम निकाल कर देने लगी। सिरचन ने जीभ को दांतों से काटकर दोनों हाथ जोड़ दिए। क्या हो गए थे? सिरचन ने दोनों हाथ जोड़ दिए और बोला कि मुझे ये नहीं चाहिए। मानू फुट फुटाकर रो रही थी। मैं बड़ बंडल को खोलकर देखने लगा। ऐसी कारीगरी, ऐसी बारीकी, रंगीन सुतलिया के फंदों का ऐसा काम पहली बार देख रहा था। क्या हो गया था? सिरचन ने जो चीज़ें लाई थी, गाड़ी चलने के बाद वो खोलने लगा और <coughs> सॉरी उसमें इतनी सुंदर कारीगरी की थी और मानू दीदी क्या हो गई थी, ज़ोर ज़ोर से रोने लगी थी। यानी सिरचन के बारे में जो गलत फहमियाँ थी वो सबकी दूर हो गई थी। ओके बच्चों, आ गया समझ में? Bye bye.